सिद्धार्थनगर जिले के बढ़नी बॉर्डर से भारतीय निर्यातक कागजों में अंकित सामान से अधिक मात्रा में सामान नेपाल जाकर देश के राजस्व को जमकर चूना लगा रहे हैं। ये खुलासा नेपाल के कृष्णनगर जिले में स्थापित भंसार कार्यालय में जाँच के दौरान पकड़ में आया है। पूरा मामला ये है कि बढ़नी बॉर्डर से नेपाल में एक ट्रक सैनिटरी का सामान एक्सपोर्टर ने भेजा। नेपाली कस्टम के अधिकारियों ने आशंका के चलते जब पूरा सामान अनलोड करके गिनती की तो कागजों में दिखाई गई संख्या से काफी अधिक संख्या में सामान ट्रक में पाया गया, जिस पर नेपाल के अधिकारियों ने लगभग 12 लाख रुपए कस्टम शुल्क लगाया है। बीते कुछ दिन पहले भी एक भारतीय निर्यातक ने इसी तरह गैस चूल्हे की आड़ में भारी संख्या में कपड़े भेजे थे। इसे पकड़ने के बाद नेपाल कस्टम विभाग ने एक करोड़ रुपए से अधिक कस्टम शुल्क लगाया था। इस तरह भारतीय निर्यातक लगातार कम सामान कागजों में दिखाकर जीएसटी व कस्टम शुल्क की चोरी करके देश के राजस्व को प्रतिदिन करोड़ों रुपए का चूना लगा रहे हैं और बॉर्डर पर स्थापित कस्टम कार्यालय के कर्मचारी ट्रकों को नेपाल में प्रवेश करा रहे हैं। सवाल ये है कि राजस्व की चोरी रोकने के लिए हमारे देश के कई विभाग स्थापित हैं, इनके रहते इस कारनामे को निर्यातक कैसे अंजाम दे रहे हैं।
आ, मेरा नाम जनार्दन पौडेल है। मैं कृष्णनगर भन्सार कार्यालय का प्रमुख भन्सार अधिकृत हूँ।
हाँ। जी एक ट्रक पकड़ी गई है और उसमें बड़ा कुछ अनियमितता है, कुछ माल जो बताया गया वो नहीं, क्या है ये पूरा मामला?
आ, ये ये ट्रक जो जो आया था आ, इंडिया से आ, इसमें इसमें जो है सैनिटरी का जो जो सामान है कमोड पेडिस्टल पैन ऐसा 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 सामान था।
जी।
इसमें जो उन्होंने घोषणा किया था उसमें उसको हमने शंका करके उसको आशंका करके हमने उसमें कमोड होने का आशंका किया था और सब सामान को उतारा और देखा तो उन्होंने वॉश बेसिन एक सौ एक सौ दस piece pedestal one hundred eighty piece और कमोड थर्टी पीस वो जो उन्होंने घोषणा ही नहीं किया। उसका सामान उस जिस जितना उसने घोषणा किया उससे ज़्यादा था ये। तो हमने आ, उसको उसको मूल्यांकन किया। मूल्यांकन करने के बाद जो हमारे भन्सार ऐन है आ, उस उसके अनुसार हमने दो सौ परसेंट जरिमाना लगाया। दो दो सौ परसेंट जरिमाना लगाया और उसको हमने भन्सार जो शुल्क है वो ड्यूटी है उसको एसेस किया। तो उनने उन्होंने पहले दो लाख इक्कीस हज़ार एक सौ चालीस नेपाली रुपया रेवेन्यू देने का घोषणा किया था।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर।